अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. कई बार ऐसा होता है आपके घर में कोई बिन बुलाए चला आता है तो आपको बुरा जरूर लगता होगा, और यही आपके ईमेल पर बिन बुलाए मतलब अनवांटेड ईमेल जब आ जाते हैं तो कुछ ज्यादा ही गुस्सा आता है, क्योंकि उससे ये होता है कि बिना मतलब का आपका मेल बॉक्स फुल होने लगता है, जिसमें आपको पता है कि बहुत सारे एड्स वाले ईमेल होते हैं और कुछ आपको लॉटरी जीतने वाले ईमेल भी देखने को मिल जाते हैं। अब अहम मुद्दा यह है कि ऐसे ईमेल से कैसे बचें। तो आइए आज इस वीडियो में हम जानते हैं कि किस तरीके से आप अनवांटेड ईमेल को ब्लॉक कर सकते हैं और रिपोर्ट कर सकते हैं। उसके साथ साथ आप अगर unsubscribe भी करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे एक नए व्यूअर हैं तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले।
जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि अभी मैंने ओपन कर रखा है अपना Gmail और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको तीन टैब देखने को मिल जाते हैं, टॉप साइड पे प्राइमरी, सोशल एंड प्रमोशन। और यहाँ पे तीनों टैब में आपको one by one different different email आपको देखने को मिलते हैं। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ अपने प्राइमरी ईमेल पे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको बहुत सारे ईमेल देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे एक शिल्पा नाम से ईमेल है, अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे एक ईमेल देखने को मिल जाता है। और नीचे के साइड में अगर मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ तो वहाँ पे मुझे unsubscribe का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अभी मैंने आपसे कहा था कि सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाने की कोशिश करूंगा कि आप unsubscribe कैसे कर सकते हैं। तो जस्ट सिंपल आपको क्या करना है, आपको इस unsubscribe बटन पे क्लिक करना है। होगा क्या, ये आपको रिडायरेक्ट करेगा वेबसाइट के पेज पे और वहां पे आपको इन्फॉर्मेशन देगा। तो आइए देखते हैं कि वो इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे क्या देता है रिडायरेक्ट करने के बाद। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन देता है कि you have successfully unsubscribe from the list, मतलब कि यहाँ जो वेबसाइट है इस वेबसाइट से आप unsubscribe हो चुके हैं। अब दोबारा आपको ईमेल इसकी वेबसाइट से ईमेल आपको देखने को नहीं मिलेगी। कहाँ पे? आपके ईमेल पे। और यहाँ से अगर आप दोबारा ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे कि आप गलती से आपने क्लिक कर दिया और दोबारा आप ज्वाइन भी करना चाहते हैं तो दोबारा से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो मुझे करना था unsubscribe, इसको मैंने unsubscribe कर दिया। और अब अगर आप और चाहते हैं सेफ साइड लेके चलना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इसको ब्लॉक भी कर दूं ताकि ये मुझे दिखाई ही ना पड़े, तो यहाँ पे आप एक काम ये कर सकते हैं कि ब्लॉक शिल्पा जो यहाँ पे लिखा हुआ है आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने एक पॉपअप आता है और वहाँ पे लिखा हुआ है कि शिल्पा जो कि नाम है, उसके बाद न्यूज़ लेटर एट जो मेल सप्लायर है वहाँ से जो ईमेल आईडी आ रही है आप इसको ब्लॉक करना चाहते हैं। मैंने कहा यस, मैं ब्लॉक करना चाहता हूँ। क्लिक करेंगे आप इस पर तो होगा क्या कि ये ब्लॉक हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ब्लॉक हो चुकी है। Unsubscribe तो हमने कर ही दिया था, उसके साथ साथ ये ब्लॉक भी हो गई है और हम मूव टू स्पैम कर देंगे ताकि ये स्पैम में हमेशा के लिए चली जाए।
तो ये रहा एक तरीका जहां पे आप unsubscribe भी कर सकते हैं और उसके साथ साथ आपने क्या किया, आपने ये किया कि आपने इसको ब्लॉक भी कर दिया। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कुछ और भी चीज़ें, जैसे कि अगर हम यहाँ पे देखें एक वेबसाइट है जो कि ये वेबसाइट है, यहाँ पे बहुत सारी जॉब की नोटिफिकेशन मुझे आती रहती है, जिसकी मुझे ईमेल आती रहती है। अगर मैं ये चाहता हूँ कि ये ईमेल कितनी बार मुझे आई हुई है, पहले बात तो मुझे ये देखना है, उसके बाद सारी ईमेल को डिलीट कर देना, फिर unsubscribe कर देना है। तो पहले मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पे आऊँगा, इसको पेस्ट करूँगा। आप देख सकते हैं इस, इससे रिलेटेड जितनी भी ईमेल्स हैं वो सारी की सारी मेरे पास आ गई हैं। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो सिंपल वे में क्या करना है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं सारी की सारी ईमेल यहाँ पे सिलेक्ट हो गई है। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे आप आइए, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है कि यहाँ पे आप फिल्टर लगा सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे थ्री डॉट पे आते हैं तो और भी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। तो अगर आपको डिलीट करना है तो आप डिलीट कर सकते हैं। मान लीजिए मैं डिलीट अभी नहीं करता हूँ, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे unsubscribe मुझे दिख जाता है। तो मुझे unsubscribe तो करना है, लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे आपको मैंने बोला था रिपोर्ट स्पैम। अगर आप ये करना चाहते हैं, आप बताना चाहते हैं कि इसको Gmail को कि ये स्पैम है, इसलिए रिपोर्ट करना चाहते हैं ताकि Gmail क्या करे, इसको ग्लोबल लेवल पे इसको ब्लॉक कर दे, ताकि ये बार-बार ये ईमेल और भी किसी लोगों को ना दिखाई पड़े और Gmail पहले ही फिल्टर कर दे इस ईमेल को। तो आप इसको रिपोर्ट स्पैम पे भी क्लिक कर सकते हैं और रिपोर्ट कर सकते हैं। अब अगर मुझे unsubscribe इसको करना हो तो मुझे कुछ नहीं करना है, जस्ट सिंपल इसको ओपन करना है और उसके बाद यहाँ पे unsubscribe बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे मुझे unsubscribe कर देना है। तो देखिए जैसे मैंने unsubscribe पे क्लिक किया, सेम ये रिडायरेक्ट किया मुझे कहाँ पे, सेम वेबसाइट पे, और यहाँ पे आपको दिखा देता है ये वेबसाइट यहाँ पे, लेकिन कोई मैसेज या नोटिफिकेशन मुझे कुछ भी देखने को नहीं मिला। तो I am not sure कि यहाँ से आप unsubscribe हो गए हैं। तो अब मुझे क्या करना है, अगर मुझे डिलीट करना है कंप्लीट ईमेल्स को, जितनी भी ईमेल इससे रिलेटेड आई हुई है, तो बस, बस मुझे यहाँ पे डिलीट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे, आप देखेंगे आपको क्या होगा, ये सारी जितनी भी ईमेल्स हैं सब के सब डिलीट हो जाती हैं। ये देख सकते हैं आप, सारी ईमेल डिलीट हो चुकी है। अब यहाँ पे अगर मैं इनबॉक्स पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे इनबॉक्स में क्लिक करने पे आपको वो सारी ईमेल्स नहीं दिखाई पड़ती हैं। तो ये है बहुत ही सिंपल और आसान तरीका कि आप इस तरीके से ईमेल को ब्लॉक कर सकते हैं, ईमेल को unsubscribe कर सकते हैं, ईमेल को रिपोर्ट कर सकते हैं। और सेम चीज़ आप अपने मोबाइल फ़ोन पे अगर ओपन करते हैं तो यही सारे ऑप्शन आपको एंड्रॉयड और आईओएस फ़ोन पे देखने को मिल जाएंगे। तो है ना छूमंतर तरीका ईमेल को ब्लॉक करने का।
तो जी हाँ दोस्तों, है ना मज़ेदार और आसान तरीका। आप इतना सिंपल वे में ईमेल को आप ब्लॉक कर सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं और unsubscribe कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसको लाइक जरूर करें और आपने अगर मुझे फॉलो नहीं किया इंस्टा, फेसबुक और ट्विटर पे, मुझे फॉलो कर लीजिए। मेरी आईडी है techie help tips.